हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, झारखंड के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि झारखंड को पहला GI TAG मिल गया है और ये सोहराई और कोहबर कला के लिए GI tag GI tag मिला है। तो हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में देखने वाले हैं कि GI TAG क्या होता है, सोहराई और कोहबर कला क्या है, पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं दोस्तों, सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए। और चलिए हम लोग यहाँ पर झारखंड के लिए जो गर्व की बात है, सोहराई और कोहबर कला को GI TAG मिला है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जानेंगे कि GI TAG होता क्या है, GI TAG क्या होता है। तो GI TAG का यहाँ पर फुल फॉर्म है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। क्या है इसका full form? Geographical indication tag होता है GI TAG का फुल फॉर्म। GI TAG अथवा पहचान उस वस्तु अथवा उत्पाद को दिया जाता है जो कि विशिष्ट क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती है अथवा किसी विशिष्ट स्थान पर ही पाई जाती है अथवा वह उसका मूल स्थान हो। तो GI TAG ऐसे वस्तु या उत्पाद को दिया जाता है जो एक विशिष्ट क्षेत्र के, एक पर्टिकुलर क्षेत्र से आते हैं, वहाँ पर बिलोंग करता है वो, और अथवा किसी विशिष्ट स्थान पर ही पाया जाता है, किसी खास स्थान पर पाया जाता है और उसका कोई मूल स्थान हो। ठीक है, तो GI TAG उसे दिया जाता है। तो GI TAG आ, किसी भी वस्तु को अथवा उत्पाद को कहाँ कब दिया जाता है? जब वह किसी पर्टिकुलर क्षेत्र से बिलोंग कर रहा होता है या फिर वहाँ पर किसी पर्टिकुलर स्थान पर पाया जाता है और उसका एक अपना मूल स्थान हो, उसी को GI TAG दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए इसकी शुरुआत कब की गई थी, तो भारतीय संसद ने उन्नीस सौ निन्यानवे में रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट के तहत जियोग्राफिकल इंडेक्स ऑफ गुड्स लागू किया था। इस आधार पर भारत के किसी भी क्षेत्र में पाए जाने वाले विशिष्ट वस्तु का कानूनी अधिकार उस राज्य को दिया जाता है। ठीक है, तो जिस भी क्षेत्र में पाया जाता है उसे यहाँ पर अधिकार दिया जाता है, कानूनी अधिकार दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए किसे आ, किसको GI TAG यहाँ पर दिया जाता है, किसको GI TAG मिलता है। तो किसी भी वस्तु को GI TAG देने से पहले उसकी गुणवत्ता, क्वालिटी और पैदावार अच्छे से जांच की जाती है। यह तय किया जाता है कि उस खास वस्तु की सबसे अधिक और ओरिजिनल पैदावार निर्धारित राज्य की ही है। इसके साथ ही यह भी तय किया जाना जरूरी होता है कि भौगोलिक स्थिति का उस वस्तु की पैदावार में कितना हाथ है। कई बार किसी खास वस्तु की पैदावार एक विशेष स्थान पर ही संभव होती है, इसके लिए वहाँ की जलवायु से लेकर उससे आखिरी स्वरूप देने वाले कारीगरों तक का हाथ होता है। भारत में GI टैग्स किसी खास फसल, प्राकृतिक और निर्मित सामानों के लिए दिया जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि एक से अधिक राज्य में बराबर रूप से पाई जाने वाली फसल या किसी प्राकृतिक वस्तु को उन सभी राज्यों को मिला जुला GI TAG दिया जाता है। ठीक है, तो एक किसी पर्टिकुलर यहाँ पर वस्तु को भी दिया जाता है और अगर एक से यहाँ पर पर्टिकुलर स्टेट को दिया जाता है और साथ ही साथ जो है वो एक से अधिक राज्य को भी दिया जाता है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए GI टैग्स के फ़ायदे क्या हैं। जब किसी उत्पाद को GI टैग्स दिया जाता है तो उसके फ़ायदे क्या होते हैं। तो GI TAG मिलने के बाद अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में उस वस्तु की कीमत और उसका महत्व बढ़ जाता है। इस वजह से इसका एक्सपोर्ट बढ़ जाता है। साथ ही देश विदेश से लोग एक खास जगह पर उस विशेष सम्मान को, सामान को खरीदने आते हैं। इस कारण टूरिज्म भी बढ़ावा मिलता है, इसे देखने भी आते हैं। और राज्य में यह विशिष्ट वस्तुएं उगाने या बनाने वाले किसान और कारीगर गरीबी रेखा के नीचे आते हैं। GI TAG मिल जाने से बढ़ी हुई एक्सपोर्टरी पूरी टूरिज्म के लिए यहाँ पर संभावना इन किसानों और कारीगरों को आर्थिक रूप से मजबूत भी बनाती है। ठीक है, तो कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिलती है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए पेटेंट एक होता है यहाँ पर GI TAG की तरह ही है। और ये पेटेंट क्या होता है, तो ये पर्सनली जब यहाँ पर कोई यहाँ पर डेवलप करते हैं, उत्पाद करते हैं, तो उनको पेटेंट दिया जाता है। पेटेंट का मतलब है किसी व्यक्ति द्वारा खोजे, बनाए या पैदा की गई किसी खास उत्पाद के उपयोग, प्रयोग और उत्पादन के कानूनी अधिकार इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के तहत तीन कैटेगरी में पेटेंट के लिए अप्लाई किया जा सकता है। ठीक है, तो जब कोई विशेष व्यक्ति, कोई खास व्यक्ति द्वारा कुछ यहाँ पर खोज किया गया हो या पैदा किया गया हो, तो उस उत्पाद को भी यहाँ पर GI TAG नहीं दिया जाता है, उसे पेटेंट यहाँ पर टैग्स दिया जाता है। और यह तीन तरह का होता है। इसमें यूटिलिटी रिपेंट यहाँ पर जो होता है पेटेंट होता है, उसके बाद यहाँ पर प्लांट पेटेंट होता है और तीसरा जो होता है वो डिजाइन पेटेंट होता है। तो यह तीन तरह की जो है यहाँ पर पेटेंट दिया दिया जाता है। ठीक है, पर यहाँ पर किसी खास व्यक्ति को। GI TAG भी इंटरनेशनल प्रॉपर्टी राइट्स का हिस्सा है जो पेटेंट से मिलते जुलते ही है, जहां GI TAG किसी भौगोलिक परिस्थिति के आधार पर दिए जाते हैं। पेटेंट नई खोजों और आविष्कारों को बचाए रखने का जरिया है। ठीक, अब चलिए हम लोग यहाँ पर सोहराई और कोहबर कला के बारे में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहला बात यहाँ पर देख लीजिए, झारखंड राज्य को पहली बार GI TAG मिला है। यह पहला मौका है जब झारखंड को किसी भी यहाँ पर प्रोडक्ट्स के लिए, किसी भी कला के लिए, किसी भी क्षेत्र के लिए यहाँ पर पहला GI TAG प्राप्त हुआ है झारखंड राज्य को, और यह गर्व की बात है झारखंड के लिए। सोहराई और कोहबर दो पारंपरिक एवं सांस्कृतिक कला को GI TAG दिया गया है। सोहराई कला क्या है, चलिए इसके बारे में हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, सोहराई कला एक आदिवासी कला है। इसका प्रचलन हजारीबाग जिले के बादम क्षेत्र में आज से कई वर्ष पूर्व शुरू हुआ था। इस क्षेत्र के इसको पहाड़ियों की गुफाओं में आज भी इस कला के नमूने देखे जा सकते हैं। कहा जाता है कि बादम राजाओं ने इस कला को काफ़ी प्रोत्साहित किया था, जिसकी वजह से यह कला गुफाओं की दीवारों से निकलकर घरों की दीवारों में अपना स्थान बना पाने में सफल हुई थी।
उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, झारखंडी संस्कृति में सोहराई कला का महत्व सदियों से रहा है। बदलते परिवेश में कथित आधुनिकता के नाम पर लोगों का दुर्भाग्यवश इस कला के प्रति अपेक्षा भाव इसका अस्तित्व पर संकट पर बन कर आ खड़ा हुआ है। राज्य के आदिवासी बहुल क्षेत्रों में सोहराई पर्व के दौरान देशज दूधी माटी से सजे घरों की दीवारों पर महिलाएं के हाथों के हुनर अब, अब बमुश्किल से देखने को मिलते हैं। अब दूधी माटी की जगह चूने ने ले ली है। उस समय ऐसा कोई घर नहीं था जहां की महिलाएं इस कला से अपने घर घरों दीवारों को सजाना नहीं जानती हो। आज स्थिति बदल चुकी है, अब तो इसके कलाकार और जानने वाले लोगों की संख्या गिनती में रह गई है। ठीक है, तो आदिवासी संस्कृति में इस कला का महत्व जीवन में उन्नति से लगाया गया था, तभी इसका उपयोग दीपावली और शादी विवाह जैसे अवसरों पर किया जाता था, जिससे कि धन और वंश दोनों की वृद्धि हो सके। इसका इतिहास है कि बादम राज्य में जब किसी युवराज का विवाह होता था तो और उस जिस कमरे में युवराज अपनी नवविवाहिता से पहली बार मिलता था, उस कमरे की दीवारों पर यादगार के लिए कुछ चिन्ह अंकित किए जाते थे। ये चिन्ह ज़्यादातर सफ़ेद मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी या गोबर से बनाए जाते थे। इस कला में कुछ लिपि का भी इस्तेमाल किया जाता था, जिसे वृद्धि मंत्र कहते थे। ठीक है, तो ये है यहाँ पर सोहराई कला, जो कि यहाँ पर गाँवों में, यहाँ पर हजारीबाग के क्षेत्रों में आप देखेंगे कि एक दूधी माटी होती है, उससे लोग यहाँ महिलाएं जो होती है वो पर्व त्यौहार में, शादी विवाह में उसके दीवालों पर हाथों से उस पर डिज़ाइन बनाती है, उससे रंगती है, पोतती है और उसके बाद उसको डिज़ाइन भी उसमें बनाती है। तो ये सोहराई कला है। और बाद के इन दिनों में लिपि की जगह कलाकृतियों ने ले ली है, जिसमें फूल, पत्तियां एवं प्रकृति से जुड़ी चीज़ें शामिल होने लगी हैं। कालांतर में इन चिन्हों को सोहराई या कोहबर कला के रूप में जाने लगा है। धीरे धीरे यह कला राजाओं के घरों से निकलकर पूरे समाज में फैल गई। राजाओं ने भी इस वृद्धि कला को घर घर तक पहुंचाने में काफ़ी मदद की। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए कोहबर कला क्या है। तो कोहबर झारखंड की लोक कला है। कोहबर चित्रकला में नैसर्गिक रंगों का प्रयोग होता है, मसलन लाल, काला, पीला, सफ़ेद रंग पेड़ की छाल व मिट्टी से बनाए जाते हैं। सफ़ेद रंग के लिए दूधी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। काला रंग भेलवा पेड़ के बीज को पीस कर तैयार किया जाता है। ठीक है, किससे बना क्या, क्या तैयार किया जाता है ये? काला रंग भेलवा पेड़ के बीज को पीस कर तैयार किया जाता है। इनकी पेंटिंग में ब्रश भी प्राकृतिक हुई होती है। उंगलियां, लकड़ी की कंघी अब प्लास्टिक वाली आ जाती है। दातुन से चित्र उकेरे जाते हैं। मिट्टी के घरों की अंदरूनी दीवार को ब्लैक एंड वाइट बेल टूटा बेल बूटा, पत्तों और मोर का चित्र बनाकर सजाया जाता है। ठीक है, तो ये कोहबर कला है जो कि यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर तैयार किया जाता है, उस पर रंग की जाती है घरों की। विवाह के समय घर के किसी एक कमरे में पूर्वी दीवार पर कोहबर चित्रकारी की जाती है। वर एवं वधु पक्ष दोनों के घर में विवाह की विविध रस्मों में से एक कार्यक्रम कोहबर पूजन का भी होता है, जिसमें भीतर पर भीत पर बने इस कोहबर का पूजन किया जाता है। इन कार्यक्रमों के दौरान कुछ विशेष संस्कार गीत भी गाए जाते हैं, जिन्हें कोहबर गीत भी कहते हैं, और इनमें वर वधू के बीच प्रेम भाव बढ़ाने की भावना होती है। कोहबर घर के उस कमरे को भी कहते हैं जहां यह चित्रांकन किया जाता है। वधू के आगमन पर उसे इसी कक्ष में रहना होता है। तो ये यहाँ पर है झारखंड की जो है यहाँ पर कला है, यहाँ पर चित्रकला है सोहराई एवं कोहबर कला, ठीक है, चित्रकला है। और इसी को यहाँ पर झारखंड राज्य के पहली बार यह मौका है कि इन दो कलाओं को पहली बार किसी भी चीज़ में यहाँ पर झारखंड को GI TAG प्राप्त हुआ है। तो ये झारखंड के लिए बहुत ही अच्छी बात है कि यहाँ की जो पारंपरिक चित्रकला है, सांस्कृतिक चित्रकला है, उसे अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिल पाएगी। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि इसमें सारी जानकारी जो है आपको मिल गई होगी। ये है सोहराई और यहाँ पर कोहबर कला, जो कि हाल ही में यहाँ पर जो है वो इसे GI TAG प्राप्त हुआ है। और ये आपके लिए एग्जाम में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। इससे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड टेन परसेंट आपको देखने को मिलेंगे, तो आप इसे ज़रूर याद रखिएगा, डिटेल्स में देखिए, समझिए इसे, और एक बार में नहीं समझ में आता तो आप इसे दोबारा भी देखें। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, जरूर लाइक करिए और चैनल को SCRIBE नहीं किए हैं दोस्तों SCRIBE कर लीजिए, और वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक SHARE कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सके और यहाँ पर GI TAG से संबंधित जो कोहबर और सोहराई चित्रकला को दिया गया है उसके बारे में यहाँ पर जान सकें।